स्वागत है आपका Aaj Ki Chaye पे। बहुत हैरानी हुई, बहुत अफसोस हुआ कि एक परिवार अब बच्चों की चोटों को कंटेंट बना रहा है। उनकी चोट दिखा के, उनका खून दिखा के, उनकी पट्टियाँ दिखा के उस कंटेंट को मोनेटाइज किया जा रहा है because हमें तो पैसे हर हाल में कमाने हैं। इनके प्यारे कहते हैं, अ, कल किसी ने कमेंट भी कर रहा था इनके प्यारे ने कि, अ, तुम बहुत लालची हो, उनके चैनल पे से कंटेंट उठाती हो। तो मैं उससे पूछूं कि लालच की हद तो अब इनके व्लॉग्स में दिखनी शुरू हो गई है। बच्चा होने वाला है, उस वीडियो को इंस्टाग्राम स्टोरी पे शेयर करके कहना ट्रेंडिंग ट्रेंडिंग ट्रेंडिंग। और अब जब बच्चों को चोट लग गई तो मियाँ बीवी जो हैं, जनाब और मैडम, दोनों ने अपने अपने व्लॉग्स में इस कहानी को इस हद तक खींचा है, उनको चोट लग गई, उनको चोट लग गई, उनको चोट लग गई। आप मुझे ये बताइए, उन उस बच्चे का, पहली बात तो मैं आपको बता दूं, ग्राफिक कंटेंट होता है। यूट्यूब पे आप इस तरीके से खून नहीं दिखा सकते हैं क्योंकि कई लोग जो देख रहे होते हैं ये उन लोगों को भी बहुत ज़्यादा शॉकिंग लग सकता है। जनाब का तो शाहरुख खान वाला एटीट्यूड ख़त्म ही नहीं होता। एक बच्चे को इतनी भयानक चोट दोनों पैरों में लगी हुई है और वो सर पे खड़े होके वो और उसकी मैडम दोनों ही हंसे जा रहे हैं, दोनों ही हा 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 ही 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 who who. दूसरे का दर्द आपके लिए मैटर नहीं करता because content बन रहा है, हमें तो अपना स्टाइल मारना है। आप लोगों के कमेंट सेक्शन में मैंने देखा कि कैसे कई लोग इस बात पे आवाज़ उठा रहे हैं कि आप लोग बच्चों की चोटों को भी एनकैश कर रहे हैं, मोनेटाइज कर रहे हैं, क्योंकि क्या बात है, क्या चीज़ है पैसा। इस कमेंट में क्लियरली लिखा हुआ है कि कैसे जनाब और मैडम बच्चों की चोटों को दिखा के उस बात पे व्यूज़ ले रहे हैं, उस चीज़ को इनकैश कर रहे हैं, उस चीज़ को क्लिक बेट बना रहे हैं। शेम ऑन you.
इन्होंने बड़ी
पते की बात कही है कि बच्चों को दिखाया तो नज़र लगी, तो अगर ऐसा है तो आपने प्रेगनेंसी पे तो भर भर के कंटेंट बनाया है। बेबी बम को एम्फसाइज किया जाता है, कुछ भी पहना जाता है तो उस पर ये मेक श्योर किया जाता है कि बम्प क्लियरली दिखे। अगर बच्चों को नज़र लग सकती है और अगर इतने ही हल्के हो आप लोग तो व्लॉगिंग क्यों नहीं बंद करते? आप पहले भी ये हो चुका है, आपको याद होगा बाइक लेके जनाब आए थे, जनाब को 104 फीवर हो गया था तो मैडम ने कहा था नज़र लग गई। तो भाई अगर इतने हल्के हो नज़र लग जाती है, अरे वो सॉरी सॉरी मैं भूल गई, मोनेटाइजेशन भी तो ज़रूरी है, ऐसे थोड़ी ना हम, हाँ चाहे हम अपने बच्चों की चोट को बेचें, चाहे हम प्रेगनेंसी की खबर को ट्रेंड करवाएं, चाहे हम हर एक छोटी-छोटी चीज़ को कंटेंट बनाएं, चाहे हम अपना बेबी मून के रूम तक की फ्लावर डेकोरेशन को, इंटीमेट मोमेंट्स को दिखाएं, बट हम दिखाना बंद नहीं करेंगे क्योंकि we want money. इस कमेंट में दिख रहा है कि कैसे इनके जो फॉलोअर्स हैं, इनके जो व्यूअर्स हैं जनाब और मैडम के, वो देख ही नहीं पा रहे हैं कि किस तरीके का कंटेंट दिया जा रहा है, किस तरीके की चीज़ पे कमाया जा रहा है। कोई कंपैशन नहीं है बच्चों के लिए। एक ने कैमरा पकड़ना है, दूसरे ने बच्चे की चोट दिखानी है। ये नहीं, हमारे यहाँ पे तो दूसरे तक का तो वेट ही नहीं होता था कि डॉक्टर आएगा पटिया करेगा, माँ बाप ही कर दिया करते थे। इतनी जल्दी, इतनी प्रॉम्प्टली एक्शन होता था। पर ये व्लॉगिंग कल्चर है, यहाँ पे चोट पहले दिखाई जाएगी फिर पट्टी कराई जाएगी, because, अ, उस चीज़ को इनकैश भी तो करना है दो अलग-अलग चैनल्स पे।
अभी
तो सोचिए कि जनाब की जो बहन है साहिबा का जहान मैडम, वो यहाँ नहीं थी, नहीं तो तीन तीन व्लॉगों में आपको बच्चों की चोटों को इनकैश करते हुए लोग दिख जाते। कितना पैसा चाहिए ना कि इन लोगों को इस चीज़ को फिल्टर भी नहीं कर सकते, because content के नाम पे कुछ है ही नहीं। हमारे पास तो सिर्फ और सिर्फ हमारे बच्चों की चोटें हैं जो हम दिखा के अब कैश कमाएंगे। सनसनीखेज भी तो बनाना है अपने व्लॉग्स को, इंटरेस्टिंग है ना, क्लिक बेट दिखा के। मैंने पहले भी कहा था कि अपनों के दुखों से कमाने वाले जो लोग होते हैं उन पे अफसोस आता है, ऐसी कमाई का क्या फ़ायदा। इसमें आपके अपनों के दुख अब ट्रेंडिंग बन चुके हैं, एक कंटेंट बन चुके हैं दुनिया के लिए। उन दोनों बच्चों की जगह अपने बच्चे को रख के सोचिए और ये सोचिए कि भगवान न करे, ऊपर वाला न करे कि अगर ऐसा आपके बच्चे के साथ हुआ होता तो इसी तरीके से हंस हंस के आप व्लॉग बनवा रहे होते या बना रहे होते। मैडम तो खड़े होके ही, ही करती रहती हैं। मैडम आपको तो ऐसे ही डल लो डल लो फील होता है, यहाँ तो उसके इतना खून निकल रहा था। स्ट्रांग है ना, स्ट्रांग है ना, हाँ, हाँ, बस कीजिए, इनफ। बहुत क्रिंज वर्दी लगती है आपकी ये motor laughter and over and above. और भी अब क्रिंज वर्दी ये हो गया है कि उन बच्चों की स्टोरीज को दो व्लॉग में कंटिन्यूसली इनकैश किया जा रहा है।
आप लोगों
लोगों के व्लॉग्स रियली माइंडलेस हैं, because एक ही घर में जब तीन तीन लोग कंटेंट निकालेंगे और अब चौथा फोर्थ कमिंग है जो मिस्टर जाहिद हैं, साहिबा के पति, तो यही होने वाला है। और आने वाले टाइम पे तो ये भी कह दिया जाएगा कि हमारे घर में सिर्फ ईद ही घर से बाहर मनाने का ट्रेडिशन नहीं होता, बल्कि मुंबई में काम सेटअप करके अब तो जमाई राजा को भी घर जमाई बन के रहने का ट्रेडिशन भी होता है। वैसे बहुत बढ़िया कॉन्ट्रास्ट है आपके घर में कि जो मैडम है उनकी माताजी कब आती हैं और कब चली जाती हैं बिल्कुल पता नहीं लगता, पिताजी तो आते ही नहीं हैं। और वहीं दूसरी ओर जो साहिबा है वो भी अब धीरे धीरे मेक श्योर कर रही है कि भैया किसी तरीके से अपने इन लॉज को मैं थोड़ा साइड करके आगे बढ़ जाऊँ। आफ्टर ऑल नेहा ने ऐसी बातें बताई थी जिससे पता लगता है कि ये कुछ कल्चर सा है इस घर में, इन लॉज से दूर होके रहना और हर तरफ से जो इन लॉज हैं, चाहे वो लड़की के हो या लड़के के हो, उन लोगों को घर में ज़्यादा इन्वेजन ना करने देना इस घर का कल्चर है। पेट्रियार्कल या मेट्रियार्कल नहीं है, ये बहुत न्यूट्रल है। यहाँ पे हर चीज़ मुंबई के उस मीरा रोड के घर में आके रुक जाती है। वहाँ पे एंट्री सिर्फ उन लोगों की है जो कि इस परिवार के सगे हैं, इन लॉज तो है नहीं तो उनकी एंट्री बार्ड है। खैर आज के लिए इतना ही। आप बताइएगा कि कैसा लगा आपको जिस तरीके से इन लोगों ने बच्चों की चोटों पे व्लॉग्स बनाए और आ, कितनी खुशी से ये लोग बच्चों की चोट को दिखा रहे थे। आ, हमें देख के दिल में दुख होता है बट इनको पता नहीं, इनको शायद फ़र्क ही नहीं पड़ता। वैसे मैडम एक सवाल करना था आपसे, कैसे खुश हो रही थी आपकी, देखो भाई कैसे जनाब अपने फादर के शू लेसेस टाई कर रहे हैं। आप मुझे ये बताइए, यही जो प्यार, यही रिगार्ड, यही रिस्पेक्ट आपके दिल में अपने फादर के लिए नहीं है। ओहो, मैं भूल गई, आपके दिल में तो हर चीज़ जनाब से शुरू होती है और जनाब पे ख़त्म होती है। तभी तो उस दिन जनाब इतना इरिटेट हो गए थे कि साइड में हाथ करके अपनी फिस्ट क्लेंच कर रहे थे, हाथों को इस तरीके से कर रहे थे कि बस मैं कैसे अपनी मैडम को थोड़ी देर के लिए चुप कराऊँ। जब आप ये कह रही थी कि नर्सिंग होम के पूरे के पूरे स्टाफ ने खड़े होके बोला, बेबी शैतान है ना, शक्ल नहीं दिखाता ना। एक्चुअली आप ज़्यादा कह जाती हैं, बात को कवर अप भी नहीं कर पाती, और जनाब जो है वो आपको चुप भी नहीं करा सकते। खैर, आपकी तो जितनी बात करूँ उतनी कम है। प्लीज़ थोड़ा सा अपने फादर को भी बुलाइए, उनको भी रिगार्ड दीजिए। और थोड़ा सा जो आप कहती हैं ना स्पाइनलेस हो तुम लोग, तो मैं कहना चाहती हूँ आप पे तो स्पाइन है ना, तो अपनी भी इम्पोर्टेंस उस घर में रखने की कोशिश कीजिए। देखते हैं कितनी आपके पेरेंट्स को रिस्पेक्ट मिलती है। हालांकि अभी तक तो सिर्फ जनाब की ईगो ही सेटिस्फाई कर रही हैं आप, और तो कुछ मुझे दिख नहीं रहा। आपके फादर तो आते ही नहीं हैं, और जब वो रूठ भी जाते हैं तो आप मनाते ही नहीं हैं। और जब मॉम के आने पे आप इतना कंटेंट बनाती हैं तो उनके जाने पे भी बता दीजिए कि वो क्यों जाती हैं। आप कभी बताते ही नहीं हो, वो ऐसे चली जाती हैं कि कहाँ गई पता नहीं लगता। फिर सब लोग कमेंट करते रहते हैं और नेक्स्ट सिक्स मंथ्स तक आप वो कमेंट इग्नोर करती रहती हैं। ये मांजरा क्या है, समझ नहीं आता। पता नहीं ये घर है या भूल भुलैया, बट जो भी है अपनी राय ज़रूर आज कमेंट सेक्शन में रखिएगा। आज के लिए इतना ही। Do not forget to like, share and subscribe to Aaj Ki Chaye. Thank you so much for tuning in to Aaj Ki Chaye podcast.